हाई गाईज अभी रिसेंटली मैंने फिर से करोटी ब्रांड का दोसा थावा लिया है तो आज के वीडियो में देखेंगे इसका रिव्यू सब कुछ इसके उपर बना के चेक करेंगे तो यह 28 सेंटीमीटर का दोसा थावा इसकी MRP 1699 रूपीज है लेकिन Amazon से हमें 1110 रूपी वेट है इसका 900 ग्राम जो कि काफी डीसेंट है मतलब हलका नहीं लग रहा है और यह ग्रेन हाइट कोटिंग मतलब दिखने में इतना ही प्यारा लगता है यह PFOF री है और यह आपको 24 और 28 सेंटीमीटर दोनों में मिल जाएगा अच्छा बेस इसका स्टील इंडक्शन बे है तो उससे दाधा पतला हम क्या बेटर ड्राई करने वाले है तो बिल्कुल फ्लैट तावा है और हैंडल भी इसका बहुत स्टाइलिश है दिखने में आपको वुडन जैसा लग रहा है लेकिन लकडी का नहीं आई है सिर्फ लकडी जैसी फिनिश दी हुई है इसकी और ज चीला, ओमलेट, सैंड्विच सब आराम से बना सकते हो कुछ भी चिपकता नहीं है बड़े ही ईजिली मतलब प्रॉपर नॉन स्टिक है बड़े आराम से चीज़ें फिलिप होती है अगर यह तवा बहुत लंबे समय तक हमको चलाना है तो कुछ इंस्रक्शन्स हैं जो हमको फालो करने है एक कि तवे को ना कभी भी खाली हीट नहीं देनी है मतलब आपने तवा रखा गैस पे गरम हुआ तुरंद बैटर डालो यह नहीं कि हाई फ्लेम पे तवा पांच मिनिट तक गरम हो रहा है ऐसा करने से इसकी नॉन स्टिक कोटिंग डैमेज हो जाती है दूसर पॉइंट कभी भी दोसा चीला पलटने के लिए आप चाकू का या जो हमारे स्टील के वो होते है ना पल्टे उनका यूज नहीं करना है उसके अलावा आप लकडी का स्पैचुला यूज कर सकते हो या जो सिलिकॉन के आते ही वो यूज कर सकते हो तो ओवराल तवा अब भी अगर आपको कोई डाउट है तो कॉमें पूश लेना और वीडियो फसंद आया तो सब्सक्राइब बाबाई